दोस्तों, सोनी टीवी का सबसे पॉपुलर टीवी शो, CID का हर किरदार लोगों के बीच काफी फेमस हुआ और लगभग 20 सालों तक ये लोगों को खूब एंटर्टेन किया है आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि CID के एक्टर्स एक एपिसोड में कम करने के लिए कितने फीस चार्ज करते थे तो इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ACP प्रद्युमन के बड़े में फेमस टेलिविजन और फिल्म एक्टर शिवाजी सत्यम ने CID में ACP प्रद्युमन की भूमिका निभाई थी और वह CID के एक एपिसोड में कम करने के लिए RS1 लाख चार्ज करते थे अब हम CID के सबसे फेमस करेक्टर इंस्पेक्टर अभिजीत के बड़े में जान लेते हैं CID TV सीरियल में इंस्पेक्टर अभिजीत का किरदार निभाना वाले आदित्य श्रिवास्तव ने बहुत से फिल्मों और टीवी शोज में कम किया है CID TV सीरियल में एक एपिसोड में कम करने के लिए RS8000 से RS1 लाख तक की फीस चार्ज करते थे अब हम CID के सब इंस्पेक्टर पूर्वी के बड़े में जान लेते हैं CID TV सीरियल में सब इंस्पेक्टर पूर्वी का किरदार निभाना वाली पूर्वी का असली नाम अंस सैयद है और भी CID के एपिसोड में कम करने के लिए RS4000 चार्ज करती थी अब हम बात करते हैं डॉक्टर सालों के के बड़े में अपनी लैब की जांच से किसी भी कैसे को सॉल्व करने में आसन बनाने वाले डॉक्टर सालों के असली नाम नरेंद्र गुपता है और बेसिड के एक एपिसोड में कम करने के लिए 40,000 की फीस दे देते अब हम डॉक्टर तरीका के बड़े में बात कर लेते हैं CID TV सीरियल में डॉक्टर तरीका ने डॉक्टर सालों के असिस्टेंट का रोल निभाया था इसके अलावा डॉक्टर तरीका और इंस्पेक्टर अभिजीत का लव एंगल भी दिखाये गया था डॉक्टर तरीका का असली नाम श्रद्धा मसाले है और वह CID के एक एपिसोड में कम करने के लिए RS4000 चार्ज करती थी अब हम इंस्पेक्टर विवेक के बड़े में जान लेते हैं CID TV शो में इंस्पेक्टर विवेक का किरदार निभाना वाले विवेक मश्रूम CID के एक एपिसोड में कम करने के लिए 40,000 की फीस चार्ज करते थे CID TV सीरियल में दर्वाजा तोडने के लिए मशहूर इंस्पेक्टर दया का असली नाम दयानंद शेट्टी है इन्हें अपने सिंगम दो मूवी में जरूर देखा होगा दयानंद सिटी CID TV सीरियल में एक एपिसोड में कम करने के लिए लगभग 80,000 से RS1 लाख तक की फीस चार्ज करते थे जल्द कमबैक करेगा टेलिविजन इतिहास का सबसे लंबा शो CID पांच वर्ष पहले 21 साल तक चलने वाला सबसे लंबा शो है CID 80,000 है कलाकारों की प्रती एपिसोड सैलरी 111 मिनट का एक एपिसोड सिंगल शॉट में बिना किसी कट के शूट किया जा चुका है किरन जैन, मुंबई CID के दर्शकों के लिए अच्छी खबर है और चैनल के बीच सब कुछ ठीक नहीं था इसलिए शो को बंद करना पड़ा अब शो एक बार फिर से शुरू होगा और इस खबर की पुष्टी प्रोड्यूसर बीपी सिंग ने खुद की है CID Serial Actor is Back लगातार चल रहे वापसी के प्रयास बीपी सिंगह ने बताया जब से शो आफ एयर हुआ है तब से हम इसे दोबारा लाने का प्रयास कर रहे है हम प्लानिंग कर रहे है अब मुझे इसके लिए कनफरमेशन भी मिल गई है पिछले दो महीने से इस पर चर्चा चल रही थी और आखिरकार मुझे चैनल से इसे फिर से शुरू करने की इजाज़त मिल गई मैं रोमांचित हूँ कि जो शो कर रहे है कर रहे है कर रहे है कर दो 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 फड़ दोशार बाल अबहुता है झाल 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 झाल